हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter financial statements of NPO from the book of dk goel का क्वेश्चन नंबर 24, 25 एंड 26 कराने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पढ़ के दे रहा हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पहले कि मैं ये क्वेश्चन स्टार्ट करूँ, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। Calculate the amount of medicines consumed to be debited to income and expenditure account for the year ended 31 March 2019। Opening stock of medicine है पचास हज़ार, closing stock of medicine forty thousand five thousand more than the opening stock. Amount paid for medicine during the year 2 lakh, opening creditors बीस हज़ार and closing creditors 50% of the opening creditors. तो चलिए अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं। ये मैंने दो अकाउंट बना ले हैं, एक बनाया है इसका हम मेडिसिन लिख देते हैं इसको, मेडिसिन अकाउंट, ठीक है जी। ये आ जाएगा क्रेडिट साइड और ये डेबिट साइड। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ पर्टिकुलर्स रुपीज़, ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स रुपीज़ और यहाँ पे क्रेडिटर्स अकाउंट, ओके जी, क्रेडिटर्स अकाउंट कर देते हैं। और ये क्रेडिट साइड और ये डेबिट साइड, अगेन यहाँ पे आ जाएगा पर्टिकुलर्स रुपीज़, पर्टिकुलर्स रुपीज़। तो सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक ऑफ मेडिसिन है वो कितना है, to balance brought down, to balance brought down कितना बेटे, पचास हज़ार। और यहाँ पे आ जाएगा बाय बैलेंस कैरी डाउन, तो ये आ जाएगा पैंतालीस हज़ार more than the opening stock, पैंतालीस हज़ार more than the opening stock. तो ये कितना आ गया 95,000। ये कितना आ गया पचास हज़ार जमा पैंतालीस हज़ार, ये कितना आ गया पचानवे हज़ार, ठीक है जी। ये कितना आ गया 95,000। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थोड़ा सा इसको मैं एक्सटेंड कर दिया, ये पचानवे हज़ार आ गया। उसके बाद amount paid by for the medicine, तो अब उसके बाद यहाँ आएगा बाय ओपनिंग क्रेडिटर्स का, यहाँ पे बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ये कितना है बीस हज़ार। ओपनिंग क्रेडिटर्स कितने बेटे बोलिए बीस हज़ार के, और क्लोजिंग क्रेडिटर्स कितने हैं to balance carry down 50% of the opening, तो ये आ गया दस हज़ार। और ये क्या आएगा टू बैंक करके हमने क्या कर दी, पेमेंट कर दी। कितने की है amount paid for the medicine during the year 2 lakh की, ठीक है। और ये क्या आ गया दो लाख दस हज़ार, दो लाख दस हज़ार आ गया। दो लाख दस हज़ार माइनस बीस हज़ार, तो ये आ गया एक लाख नब्बे हज़ार। तो ये क्रेडिट परचेज आ गई साल की बाय मेडिसिन्स करके ये आ जाएगी क्रेडिट परचेज। तो इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दूंगा टू क्रेडिटर्स करके, क्रेडिट परचेज करके ये आ जाएगा, ठीक है जी। और वो कितना, एक लाख नब्बे हज़ार, यहाँ आ गया दो लाख दस हज़ार, ये आ गया, और ये कितना आ गया एक लाख नब्बे हज़ार और जमा पचास हज़ार, दो लाख चालीस हज़ार, दो लाख चालीस हज़ार, एक लाख पैंतालीस हज़ार। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, by income and expenditure account में आपका मेडिसिन कंज्यूम्ड आ जाएगा, मेडिसिन कंज्यूम्ड कितना आ गया बेटे, एक लाख पैंतालीस हज़ार, और यही आपका आंसर है। और इसी को अगर हमने इधर शो करना हो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे शो करना है। तो वो तो आपको पता ही है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट साइड में ये आएगा, ठीक है। ये रहा अकाउंट का छोटा सा फॉर्मेट बना देते हैं, हमने कौन सा कोई कैलकुलेट करना है, सिर्फ इसको शो करना है ना। Income and expenditure account debit credit, ठीक है, ये आएगा पर्टिकुलर्स जिसको हम एक्सपेंडिचर साइड बोलेंगे, ठीक है जी। और ये रुपीज यहाँ आ जाएगा टू मेडिसिन्स कंज्यूम्ड, ठीक है। ये कितना आ गया, एक लाख पैंतालीस हज़ार, कितना आ गया, एक लाख पैंतालीस हज़ार। बस यही शो करना था आपको, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। मैं आपको स्टेटमेंट इसकी रीड करके देता हूँ क्वेश्चन की। ये रहा question number 25। So question number 25 क्या कह रहा है, on the basis of the following information given below, calculate the amount of sports material to be debited to the income and expenditure account of Durga Sports Club for the year ended 31 मार्च 2019। For, um, opening balance है, ये closing balance. Stock of, uh, stock, uh, sports material सतासी हज़ार और एक लाख सात हज़ार। क्रेडिटर ओपनिंग ये है, क्लोजिंग ये है। Sports material purchased during the year ये आ जाएगा। उसने हमें क्या बोला है, on the basis of information given calculate amount. तो हम सीधा कैलकुलेट अमाउंट कर लेंगे, क्योंकि हमें अकाउंट बनाने की इसमें इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पहले ही उसने हमारे को क्या कर दिया है, परचेज फिगर दे दिया है। तो जब उसने परचेज वाली फिगर दी है तो हमें अकाउंट बना के नहीं, सीधा ही मैं आपको यहाँ पे इसको बता देता हूँ कि कैसे करना है। Calculation of amount of medicine consumed to be shown in income and expenditure account. ठीक है जी, चलिए तो यहाँ पे आएगा opening stock, opening stock of medicine, वो आपका कितना, जो 1 अप्रैल का कितना बेटे, वो 87,000 का। और इसमें हम क्या करेंगे, ऐड परचेजेस कर दो, परचेजेस ड्यूरिंग द ईयर कितना है, परचेजेस ड्यूरिंग द ईयर कितना आ रहा है यहाँ पे, हाँ जी वो हमें लास्ट में गिवन है ना, four lakh forty ninety four thousand, four lakh ninety four thousand, तो 87,000 प्लस फोर लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड, तो ये आ जाएगा पाँच लाख इक्यासी हज़ार, पाँच लाख इक्यासी हज़ार। लेस क्या करेंगे, हाँ जी बेटा, लेस क्या करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक, लेस क्या करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक। और क्लोजिंग स्टॉक हमारे पास कितना, एक लाख सात हज़ार, एक लाख सात हज़ार, तो ये आ जाएगा अमाउंट कंज्यूम्ड माइनस एक लाख सात हज़ार, आप इसमें माइनस कर देंगे तो चार लाख चौहत्तर हज़ार आ गया, तो चार लाख चौहत्तर हज़ार आ गया। तो ये क्या आ गया आपका, आपका स्पोर्ट्स, अच्छा यहाँ पे मेडिसिन नहीं था, स्पोर्ट्स है ये, मैं मेडिसिन लिखी जा रहा हूँ, स्पोर्ट्स मटेरियल, मेडिसिन नहीं स्पोर्ट्स मटेरियल, ट्रीटमेंट वही रहेगा ना क्योंकि एसेट्स है, मटेरियल, ठीक है जी, sports material, sports material consumed, okay जी, ठीक है जी। तो अभी इसको भी अगर आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में बना, डालना चाह के, चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूँ how to show it in the income and expenditure account. तो ये आ गया आपका डेबिट साइड, ये आ गया expenditure, income and expenditure account rupees, ठीक है। तो ये क्या आएगा, टू, बोलो बच्चे क्या आएगा, टू स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम्ड, ये आ गया 4,74,000, ठीक है जी। ये आपका बस इस तरीके से शो करना था हमें। चलिए अब मैं आपको करके देता हूँ 26 क्वेश्चन। तो 26 क्वेश्चन के लिए मैं अभी आपके लिए स्टेटमेंट पढ़ने जा रहा हूँ। ये देखिए 26 क्वेश्चन यहाँ पे लिख लेते हैं हम। ओके, 26 क्वेश्चन क्या कह रहा है, कैलकुलेट द अमाउंट, ठीक है जी, क्या करना है बोल रहा है वो, calculate the what amount will be posted to the income and expenditure account for the year ended 31 March 2021, stock of stationery, ठीक है, स्टॉक ऑफ स्टेशनरी कितना है हमारे पास 1 अप्रैल का 2020 का 7,000, ओके जी, और क्रेडिटर्स फॉर द स्टेशनरी 1 अप्रैल का 4,000, ओके ठीक है। और उसके बाद बाकी इंफॉर्मेशन क्या है, Advances paid for the stationery carry forward on एक अप्रैल दो हज़ार तीस, दो हज़ार बीस सॉरी छः हज़ार। और उसके बाद स्टॉक ऑफ स्टेशनरी इकतीस मार्च तीन हज़ार। और फिफ्थ में आइटम में क्या है, क्रेडिटर्स फॉर स्टेशनरी हमारे पास है आठ हज़ार क्लोजिंग का, और एडवांस भी है क्लोजिंग का, ठीक है पंद्रह सौ, और amount paid for the stationery forty two thousand, ठीक है। तो इसमें वो कह रहा है कि अमाउंट बताओ कितना आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट करना है, और वो है स्टेशनरी का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा calculation of amount of stationery to be shown in income and expenditure account, ठीक है जी। तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखोगे payment, payment made for purchase of stationery, वो कितने की है, फोर्टी टू थाउजेंड की। कितने की बताई थी उसने, फोर्टी टू थाउजेंड की। अब इसमें हमें लेस पहले क्या करना है, creditors in the beginning, creditors in the beginning आपको इसमें क्या करना है, लेस कर देना है। और दूसरा लेस क्या करना है आपको, एडवांस एट द एंड, ठीक है। और क्रेडिटर्स बिगनिंग के कितने, चार हज़ार, और एडवांस कितना, पंद्रह सौ, और ये कितना आ गया पचपन सौ। पचपन सौ आपको लेस कर देने के बाद क्या आएगा, बतालीस हज़ार में से आप पचपन सौ माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा, बतालीस हज़ार में से पचपन सौ माइनस करोगे तो क्या आएगा, छत्तीस हज़ार पाँच सौ। छत्तीस हज़ार क्या आएगा, पाँच सौ। तो उसके बाद आएगा add creditors, add creditors at the end, creditors at the end, यह आएगा आठ हज़ार। और ऐड क्या करेंगे, एडवांस पेड एट बिगनिंग, तो बिगनिंग का कितना है, छः हज़ार, तो ये बन गया चौदह हज़ार। तो चौदह हज़ार आप इसमें ऐड कर दोगे तो ये आ जाएगा पाँच सौ ज़ीरो पाँच, पचास हज़ार पाँच सौ। तो ये आपका क्या बन गया, परचेज ऑफ स्टेशनरी, ये आपका क्या आ गया, purchase of stationery during the year, during the year ये आ गया। उसके बाद क्या करोगे, ऐड इसमें क्या करोगे, नेचुरली ओपनिंग स्टॉक ऐड करेंगे। ऐड क्या करेंगे, ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक कितने का है हमारे पास, सात हज़ार का है, और ये बन गया सत्तावन हज़ार पाँच सौ। और लेस क्या करोगे, Closing stock. Closing stock कितने का है? 3000 का। तो आपके पास कितना बचा? 54,500। तो ये आएगा stock of stationery consumed to be shown on debit side of income and expenditure account. Debit expenditure income and expenditure account rupees income rupees, ठीक है। तो ये आएगा टू स्टेशनरी कंज्यूम्ड। ये कितना आंसर है? 54,500। यही आपका आंसर है, बुक में भी देखिए, और ये फिगर यहाँ से यहाँ कैरी फॉरवर्ड कर देंगे, दैट्स इट। तो स्टूडेंट्स ये रहा आपका 26 क्वेश्चन। ओके जी, तो इसी के साथ ये तीनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं और मैं ये वीडियो भी यही कंक्लूड करता हूँ। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप अगले क्वेश्चंस के लिए मेरी वीडियोस देखते रहिए और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके जी, डन।